एक टीचर का एक स्टूडेंट के साथ अफेर हो जाता है पर इन दोनों को दूसरे टीचर ने पकड़ लिया ये टीचर स्टूडेंट को हेल्प करना चाहती थी पर यही से सिचुएशन बिगड़ गई हलो फ्रेंट्स आज मैं आपको मिस्ट बिहेवियर ये 2016 के कोरियन थ्रीलर मुवी एकस्प्लेंट करने वाला हूँ जो मैंने आपको बताया इसी धीम पर ये बेस्ट है और आपको वीड़ अच्छा लगता है तो ब्लीज इसे लाइक कर दीजएगा और बिना किसी दरीके एकस्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन केरेक्टर हुजो को देख सकते हैं उसकी फिर हम प्रिगनन्ट थी तो अचानक से उसे स्कूल में लेबर स्टार्ट हो गया उस्पिटल में भेज दिया जाता है अब इसके बाद स्कूल ने अपनी पॉलिसी चेंज कर दी है उनके प्रिंसिबल टीचर से कहते हैं कि जो भी टेंपरेरी टीचर है वो प्रिंगन्ट हो नहीं सकते हैं अगर हुए तो उनका जॉब चला जाएगा यह बहुत याजीब भूलता पर फिर भी टेंपरेरी है तो इन्हें मानना पड़ता है इसके बाद थोड़ी दिर में प्रिंसि जॉब नहीं किया तो उसका नाम इसमें नहीं आएगा यूजू कुछ जबरदस्ती रिस्पॉंसिबिलिटी लेनी पड़ती है उसकी फ्रेंड का क्लास यह रात का था क्लास में उसने नोटिस किया कि एक स्टोड़न्ट मिसिंग है इसके बारे में उस्टोड़न्ट से बु कि वो से एडवाइस करती है कि उसे प्रॉपर डांस की कोचिंग करनी चाहिए वो उसकी एक्चुल टीचर नहीं तो एडवाइस करकर चली जाती है यूजू के घर पर उसका बॉर्फरेंड भी है वो घर पर ही नौवेल लिखने की कोशिश कर रहा है यूजू को दिन भर का लिख भी नहीं पा रहा हुजू उसे बता दी है कि आज से उसके एक्स्ट्रा ग्लास है तो लेट हो जाएगी उसका बॉर्फरेंड खुद का खाना खुद भी नहीं बनाता वाशिंग मचीन में भी उसने सब कपड़े मिक्स कर दिये थे तो यूजू उस पर गुस्सा हो ग तो वहां न्यू टीचर आय हुई है और इसका नाम है यंग स्कूल में आते ही यह पर्मनन भी हो गए एक्चली उसके फादर ही चेर्मन है पर्मनन टीचर बनने की बारी यह हूजू गी थी उसके जगा पर अब यंग पर्मनन टीचर बन चुगी है इस बात से उसे बहुत बुरा लगता है थोड़ी देर में यंग और हुजो मिले यंग कहती है कि आप मेरी सिनियर हो हम दोनों एक ही कॉलेज में गए थे हुजो को इसके बारे में कुछ वी याद नहीं यहाँ से यंग के फादर भी गुजर रहे थे हुजो को उसने उनसे इंट्रोड्यूस करा द थे वो उसके थ्रूँ चेर्मन से अच्छी रिलेशन्शिप बनाना चाहते है यह सब फेमिल टीचर को अच्छा नहीं लगता यूजो जल्दी से यहाँ से जा रही थी तो टीचर कहते है यंग के साथ बैठो यह तुमारी जुनियर थी यूजो ने का मैं उसे पहचानती भ लेता है यूजो फिर ड्रंक जिहा को उसके घर पर छोड़ देती है इस इंसिडेंट के बारे में वो कल बात करेगी यूजो ने जिहा की फाइल देखी तो उसकी मदर नहीं है उसे कंफरेंट करने के लिए बुलाती है यूजो न से कहा कि अब क्या करना चाहिए जिहा जाओ यूजो ने डिसाइड किया कि इस बात को जाने देखी एक दिन जब वो टीच कर रही थी तो उसका फियांसे सांग उसे मिलने के लिए आया वो उस वर गुस्ता हो जाती है कहती है तुम यहां क्या कर रहे हो यह मेरा वर्क प्लेस है सांग उसके साथ लंच करना चाहत था तक िूजो उसे मना कर देती है उसने उसे कुछ पैसे देदी है और बाहर खाने के लिए कहा राओत में यंक ह्युग को उसके फादर के साथ हैं के सकूल में मुझे सपोर्ट कर सक है यंका फ्यांसे ही यूजो को गिफ्ट स्वेगिराबी देता है वो उसे अच्छे रिलेशंशिक बनाना चाहते थे फियांसे के जाने के बाद यूजो यंग पर बहुत ही चेड़ गए कहती है तुम्हें क्या लगता है मुझे अच्छे से बात करकर मुझे इस सब चीज़े देखकर तुम जाती है वह जब घर पर आई तो सांग घर छोड़कर जा रहा था यंग की पूछने पर कहता है मेरा फ्रेंड फ्रांस में है उसे के बास जाकर मैं व्राइट करने की कोशिश करूंगा वैसे भी तुम्हें मेरे होने से या ना होने से कुछ भी फरक नहीं पड़ता मैं अग से एंगेजमेंट करना शादी करना यह सब जीज़े कभी एक्सपेक्ट नहीं की उसे लगता है यह हूजो को उसके कोई भी नीड नहीं वो यहाँ से चला आ गया अगली दिन स्कूल में हूजो ने कुछ लड़कों को पकड़ा वो यंग की स्कर्ट की फोटो सब लड़कों को सेंड कर रहे थे वो लड़का अपने सफाय में कहता है यह मेरा फर्स टाइम है प्लीज मुझे जाने दो इसका मतलब है यंग के फोटो बहुत सारे लड़के शेयर करते हैं यह जो इस पर स्टिक्ट आक्शन लेने वाली थी लड़का कहता है तुम्हें क्या फरक पड़ यंग उसे सौरी कहा अगले दिन यंग ने उस्टूटरंट का मोबाइल उसे रिटन कर दिया यह स्टूटरंट हस्ते ह्यूजो के सामने से जाता है यूजो और भी जादा घुस्सा होगे आज रात ह्यूजो फेसे जीहा की प्रैक्टिस देखने के यहाँ पर उसने देखा यंग और जीहा यह दुनों इंटिमेट हो रहे थे अगली दिन स्कूल में मीटिंग बुलवए जाती है किसे और स्कूल में टीचर और स्टूरंट को एक साथ पकड़ा गया था और यह अलाउड नहीं इसी को डिसकस करने के लिए यूजो यंग से बात करती है कहती है मुझ है तुम मुझे हेट करती हो प्लीज मुझे चांस देतो अगर स्कूल को पता चला तो मेरे फादर और फियानसे को भी पता चल जायेगा मेरी लाइफ बर्बाद हो जाएगी प्लीज मुझे चांस दो यूजो ने कहा इस बात को तुम वार्निंग समझ लेना जीए से मिलना इस बात को इतने असानी सो जाने नहीं देगी अगली दिन हुजो जीहा से मिली उसे कहती है अब तुम यहाँ प्रैक्टिस कर नहीं सकते तुम यहाँ क्या करोगे इसका कोई भी भरोसा नहीं जीहाँ इस बात से डिसपोइंटेड हो गया जब वो स्कूल से बाहर आता है तो हुजो उसका वेट कर रही थी वो उसे एक डांस के कोचिंग में लेकर जाती है कहती है इसके सारे पैसे में पे करूंगे उसने उसके फादर से अल्रेडी बात कर ली थी जीहाँ को इस बात से बहुत अच्छा लगा जब वो डांस प्रैक्टिस कर रहा था तो उसके मोबाइल पर यंग का मैसेज आया यूजो इस वर बहुत गुस्सा आओके वो गुस्से में जीहाँ का मोबाइल तोड देती है बात में जीहाँ उसे ठोड़ नहीं पा रहा था अगले दिन उसने जीहाँ को बुलाया और एक डांस कॉम्पेटिशन के लिए उसे साइन अप करवाया वो उसका फ्यूचर अच्छा देखना चाती है ये सब चीज़े यंग नोटिस कर रही थी एक दिन पुरी स्कुल ट्रिप पर गई हुई थी यहाँ लंच करते वाग यूजो के फ्रेंड्स यंग को भी बुला लेते है यूजो ने जीहाँ के लिए जो बी किया यह यहाँ पता चलता है यूजो कहती है ये जीहाँ का फ्यूचर बहुत ही ब्राइट है वो famous हो सकता है और मैं student का भला ही चाहती हूँ इसके बाद आज राज जब यंग अपने फियांसे के साथ थी तो फियांसे कहता है मुझे हुजो का call आया था मुझे लंच के लिए मिलना चाहती है यंग बहुत ही डर गई उसने कहा उसे कोई भी contact मत रखो राद में वो फिर से हुजो के पास आती है उसे कहती है यू प्लीज मुझे help करो प्लीज किसी को कुछ भी मत बताना इसके बाद हुजो जियांसे को practice पर लेकर जाना और घर छोड़ देना ये सब चीज़े continue करती है जियां हुजो से एक दिन कहता है क्या आप मुझे help कर सकती हो एक बहुत ही अच्छा डांस का concert है वहाँ पर मुझे जाना है क्या आप मेरे साथ चलोगी हुजो भी उसके excitement देखकर इसके लिए मान जाती है जियांने अपनी बॉस निकाल कर हुजो को दे दि वो गहता है competition के बाद में ले लूँगा अगली दिन स्कूल में भी हुजो उसे पहन कर रखती है यंग ने चीज नूटिस की ये दोनों मिलकर फिर उस डांस को देखने के लिए जाकर आए एक दिन हुजो ने जब जिया को घर पर छोड़ा तो जिया कहता है आज में घर जा नहीं सकता मेरे फादर के साथ उनकी girlfriend है वो रात बाहर ही गुजारने वाला था हुजो उसे अपने घर लेकर आती है उसने उसे सोने के लिए सब कुछ दिया तब इस सांग वहाँ पर आ गया सांग कहता है प्लीज मुझे माफ कर दो मैं तुमारे बीना जी नहीं सकता तुमारा ही बनाय हुआ खाना मुझे अच्छा लगता है जो तुम चूस करती हो वही कपड़े में पहनता हूँ हुजो ने का तुमारे मदर के बास जाओ मेरे बास मत आओ इनकी बातों में सांग ने जीहा को देख लिया उसे रखता है इन दोनों में रिलेशनिप है हुजो भी इसके लिए मना नहीं करती सांग गुसे में हुजो को कुछ भी बोलकर यहां से चला गया राग में हुजो को नीन नहीं आ रही थी वो जिहा के पास आगई उसने उसे kiss कर लिया जिहा भी उसके साथ intimate हो जाता है ये दोनों फिर इसी तरीके से अपनी relationship continue करते है स्कूल के पार्किंग में भी ये दोनों make out करते थे हरोज हुजो जिहा को घर छोड़ने के लिए आती है जिहा के फादर कहते है ये हुजो बीना कुछ expect किये हुए तुम्हें कितनी help कर रही है जिहा ने कहा कि उसका भी reason है इसके बाद जिहा की dance competition थे हुजो उसे cheer up करने के लिए आई यहाब और उसने notice किया यंग भी उसका dance देखने के लिए आई हुई है competition के बाद वो जिहा को हर जगा पर ढून रही थी पर जिहा पार्गिंग में यंग के साथ था यंग अब जिहा को completely ignore कर रही है तो जिहा उस पर गुसा था वो कहता है कि जैसा तुमने कहा था यह हुजो के साथ relationship में होना मैंने सब कुछ किया है इसका मतलब है यह सब इन दोनों का प्लान था यंग कहती है इसके बाद हम नहीं मिलेंगे तुमारा education सब fees में दे दूंगी जिहा उसे गले लगा लेता है कहता है प्लीज ऐसा मत करो हुजो जिहा को ढून नहीं पाई तो उसके घर के सामने उसका वेट करती है यंग जिहा को छोड़ने के लिए आई थी घर छोड़ते वक्त ये दोनों किस करते है हुजो को बहुत बुरा लगा इसके बाद जिहा हुजो को पुरी तरीके से स्कूल में भी इग्नोर कर रहा था डांस कॉमपेडिशन में जीदने की वज़े से जिहा को एक अच्छा कॉलेज मिल चुका है हुजो एक दिन उससे बात करती है कहती है तुम ये सब क्या कर रहे हो जिहा ने का कि तुमने जो कहा तब मैंने वही किया मैं खुद तुमारे पास नहीं आया था एक टीचर यही चाहती है कि स्टूडेंट का भला हो और मुझे अच्छा कॉलेज जब मिल चुका है यूजो के साथ कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखना चाहता वो कहे कर जाता है यहा एक्च्छल विक्टिम तो मैं हूँ यूजो हर्ट हो गई यंग के पास आये कहती है तुमने मुझे से कहा था कि तुम जिहा से नहीं मिलोगी यंग गहती है तुमें जो करना है कर लो मैंने वैसे भी मैरे फादर को सब कुछ बता दिया है वैसे भी मैं टीचिंग कंटिनू नहीं करने वाली थी ये कहकर उसने ह्यूजो को चुप करा दिया अगले दिन ह्यूजो की फ्रेंड जो प्रेगनन्ट थी उस स्कुल में वापस आ गए प्रिंसिबल ह्यूजो को फायर कर देते है ये सब यंग नहीं अपने फादर को बोल कर करवाय हुआ था ह्यूजो फिर यंग से मिली वो कहती है प्लीज मुझे माफ कर दो मैं इसकोल छोड़ नहीं सकती है यंग भी इस बात के लिए मान गए वो कहती है सब चीजे छोड़ कर अब हम एक दुसरे की फ्रेंड से है तुमारे जॉब के वारे में मैं मैं मेरे फादर से बात करते हो राद मैं हेंग आउट करने के लिए हूजो को अपने घर पर वो ले कर गई यंग हूजो को उसके लिए चाय बनाने के लिए कहती है यंग ने हूजो से पूछा क bracelet में जीहा से प्यार करने लग गई थी वो सिर्फ एक स्टूडेंट है मैं उसके साथ टाइम पास कर रही थी इतने छोटे से स्टूडेंट के साथ प्यार करना ये कितना गलत है वो हुजो पर हस रही थी ये बात करकर वो रिलाक्स करती है हुजो को बहुत गुसा आया सारी गरम जाय उसने यंग के चेहरे पर डाल दी यंग के फोन से उसने जिहा को घर पर बुला लिया जिहा सप्राइस था ये हुजो यहा क्यों वो कहती है यंग मेरी फ्रेंड है उसने उसे गले लगा लिया कहा ये मेरी फिलिंग्स रियल थी जैसा सब को चल रहा था वोही चीज़े हम continue कर सकते है जिहा कहता है कि मैं यंग से प्यार करता हू हम दोनों ने मिलकर तुम्हें फसाया था तुमने अगर हमें देखाने होता तो सब कुछ ठीक हो जाता तुमें एक devil हो तुमने हमारी life complicated कर दी वो कहता है तुम्हें सिर्फ एक pet की जरूरत है वो गुस्सा हो गया और हुजो के साथ intimate हो जाता है कहता है तुम्हें सिर्फ यही चाहिए इसके बाद जब वो bathroom गया तो directly उसे यंग की dead ward ही मिली हुजो ने उसे मार डाला था मूवी के last scene में हुजो को पकड़ने के लिए पुलिस आय हुए थे इसी तरही के से मूवी end हो जाती है हुजो का job चला गया तो बहुत disturbed थी तुरंद बाद उसका boyfriend भी उसे छोड़ कर चला गया वो एक bad place में थी तबी जीहा से वो attracted हो गई जीहा उसका obsession बन गया और सब कुछ चीज़े वो manipulate करने लग गई जब उसका plan successful हुआ नहीं तो अपने बारे में भी वो सोच नहीं रही थी अपने obsession की वज़े से उसने यंग को भी मार डाला end में वो जेल में चली गई इस movie में उसके obsession की वज़े से उसने safe destruction किया आज का वीडियो हम यही कतम करते हैं अगर आपको यह अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दान में मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया